Happy new year to all of you. आज से आप सबका कैलेंडर बदल जाएगा, लेकिन जिंदगी तब तक नहीं बदलेगी जब तक आप नहीं बदलेंगे। आज इस नए साल का पहला दिन है। जब हम किसी नए घर में जाते हैं ना, तो अपने पुराने घर की पुरानी बेकार चीजों को अपने साथ नहीं लेके जाते, because हमें लगता है हमारा सुंदर सा नया घर पुरानी चीजों से बेकार लगेगा, खराब हो जाएगा। बिल्कुल वैसे ही जब नया साल शुरू होता है तो वो पुरानी बेकार सड़ी हुई हैबिट्स जो आपकी success के रास्ते में हर्डल्स हैं, उनको भी नए साल में लेकर के नहीं जाना चाहिए, ताकि आपका नया साल जो है वो सक्सेसफुल हो। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे तीन वो बैड हैबिट्स की जो आपको पिछले साल में, साल 2022 में ही छोड़कर, फेंक कर, भूल कर आना है, नए साल में लेकर नहीं जाना है। तो उन तीन बैड हैबिट्स में सबसे पहली बैड हैबिट है सेल्फ डाउट की। जी हाँ, खुद पर डाउट करने की। अक्सर लोग सोचते हैं मैं ये नहीं कर सकती, मुझे ये नहीं आता, मुझे वो नहीं आता, पता नहीं मैं ये कर सकती हूँ या नहीं कर सकती, पता नहीं मुझसे होगा या नहीं होगा। जब हम सेल्फ डाउट में रहते हैं तो हम हमेशा दूसरों का अप्रूवल ढूंढते रहते हैं, तो हमें कभी भी खुद पर कॉन्फिडेंस नहीं आता। और जब आप कॉन्फिडेंट ही नहीं होते हो तो आप कैसे जो है किसी भी काम को अच्छे से, अ, परफॉर्म करोगे, because आपको लगेगा कि शायद आपको नहीं आता, आप कॉन्फिडेंट ही नहीं हो, तो आपसे वो काम हो ही नहीं सकता। मैं ये नहीं कह रही कि सेल्फ क्रिटिक नहीं करना है, सेल्फ एनालिसिस नहीं करना है। सेल्फ एनालिसिस मतलब खुद के पॉजिटिव नेगेटिव ट्रेट्स पता हो, ताकि आप अपने नेगेटिव ट्रेट्स पर काम कर सकें और अपने पॉजिटिव ट्रेट्स को और ज्यादा बेटर कर सकें। सेल्फ डाउट का मतलब है अपने पोटेंशियल, अपनी कैपेबिलिटीज के ऊपर डाउट करना। ये जो है हमारे success के रास्ते में सबसे बड़ा रोड़ा है, बिकॉज जब हम खुद पे ही विश्वास नहीं करते तो दूसरे हम पर कैसे विश्वास करेंगे। इसलिए सबसे पहले सेल्फ डाउट को निकालकर बाहर फेंकिए। कैसे? वो ऐसे कि अपनी स्किल पर, जो भी आपका फील्ड है, उसकी नॉलेज पर थोड़ा सा काम कीजिए, थोड़ा सा उसकी नॉलेज को जो है अपग्रेड कीजिए, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव कीजिए, दूसरों से कभी अपने आप को कंपेयर मत कीजिए और जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा चीजें पढ़िए, ज्यादा से ज्यादा रीडिंग करिए, अपनी जर्नल अवेयर, अपनी जनरल अवेयरनेस को बढ़ाइए। इससे क्या होगा कि आपका जो खुद पर डाउट है वो खुद पर यकीन में बदल जाएगा। तो खुद के डाउट को खुद पर यकीन में बदलिए, सुपर कॉन्फिडेंट होइए और नए साल में सेल्फ डाउट को बाय बाय कहकर आगे निकल जाइए। दूसरी बैड हैबिट जो हमें पुराने साल में छोड़कर, फेंक कर, भूल कर आनी है, वो है criticising and gossiping about others. अब ये जो बैड हैबिट है ना, ये बहुत से लोगों को बहुत अच्छी लगती है, बहुत मजा आता है दूसरों को क्रिटिसाइज करने में, दूसरों के बारे में गॉसिप करने में, बिकॉज हमें लगता है कि अगर हम दूसरों के बारे में गॉसिप कर रहे हैं, दूसरों के बारे में क्रिटिसाइज करें, तो हमारा जो है ना, हमें एक फील गुड फैक्टर आ रहा है, दूसरों के बारे में जितना गुस्सा है ना वो निकलता जा रहा है।
ये हमें लगता है। लेकिन आप मुझे बताइए, क्या आपको ऐसा कोई भी फायदा नजर आता है? कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, क्या कोई भी ऐसा फायदा नजर आता है जो दूसरों को क्रिटिसाइज करके या उनके बारे में गॉसिप करके आपको मिलता है? क्योंकि अक्सर बहुत सारे लोग अपना बहुत ज्यादा टाइम इसी चीज में वेस्ट कर देते हैं, क्रिटिसाइज और गॉसिप करने के बारे में, दूसरों के बारे में। क्या आपको लगता है इसका कोई फायदा है? मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। बिलीव मी, इसका कोई भी फायदा नहीं है। नुकसान बहुत सारे, मैं बहुत सारे नुकसान गिना देती हूँ। सबसे पहला नुकसान है आपका टाइम वेस्ट होता है। आपका जो बड़ा प्रेशियस टाइम है जिसको कि आप वापस कमा नहीं सकते, वो वेस्ट हो जाता है। जो दूसरा नुकसान है वो ये है कि जब आप किसी के बारे में क्रिटिसाइज करते हो, उसके बारे में गॉसिप करते हो, तो आपको जो उस पर्सन को लेकर नेगेटिव एनर्जी है ना, गुस्सा है, हेट्रेड है, जेलसी है, जो भी आपको नेगेटिव इमोशन उस पर्सन को लेकर है जिसके बा-, जिसको आप क्रिटिसाइज कर रहे हो, वो इमोशन और ज्यादा मल्टीप्लाई हो जाता है, वो इमोशन और ज्यादा बढ़ जाता है, बिकॉज आप उस चीज में वापस से चले जाते हो, आप और ज्यादा सोचने लग जाते हो कि उसने ऐसे किया था, उसने वैसे किया था। आप क्रिटिसाइज किसी ए के बारे में बी को कर रहे हो और बी नहीं जानता ए को कि ए ने किया था या नहीं किया था, और आप जो है ए का जो डिस्क्रिप्शन है वो बी को बताने में लगे हुए हो। अब उसे बी क्या होगा, वो बी सोचेगा कि you know may be शायद ये सच में खराब है, या हो सकता है वो आपको खराब सोचे कि शायद आपको ए की कदर नहीं है। सो इससे आपका कोई सोल्यूशन निकलने वाला नहीं है। सो करना क्या है इस साल से, अगर आपको ए से कोई भी शिकायत है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी डिसएग्रीमेंट है, कहीं पर भी आपको लगता है कि आपका ए के साथ कुछ कंपैटिबिलिटी इश्यू आ रहा है, सो आप डायरेक्टली जाके ए से बात कीजिए शांति से। जब आप ए से डायरेक्टली बात करेंगे तो आपके जो है चीजों के सॉल्यूशंस निकलेंगे, आपके प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस निकलेंगे, आपका रिलेशनशिप भी बेटर होगा और आपकी कॉन्शियस भी क्लियर रहेगी। ये तो होगा क्रिटिसाइज करने के बाद। जहां तक रही गॉसिप करने की बात, जब गॉसिप में आपका कोई कॉन्टेक्स्ट ही नहीं है, किसी ने किसी को कुछ भी किया, कहीं भी कुछ भी किसी के साथ हुआ, आप जब उसके बारे में गॉसिप कर रहे हैं तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, एंड उस तरीके से आपकी एनर्जी डिप्लीट हो जाएगी, नेगेटिव एनर्जी हो जाएगी, आपका टाइम भी बहुत ज्यादा वेस्ट हो जाएगा। So this is another bad habit जो कि आपको पिछले साल में बाय बाय टाटा करके आनी है, बिकॉज नया साल, नई चीजें, नया यू तभी बनेगा जब आप पुरानी चीजों को बदलोगे। तो चलिए अ, बात करते हैं लास्ट थर्ड बैड हैबिट की, जो आपको पिछले साल में भूल कर, खोल कर, खो कर बाय बाय करके आनी है। वो क्या है? वो है ब्लेमिंग अदर्स। आप कहीं लेट पहुंचे, ट्रैफिक की गलती है। आप प्रोफेशनली सक्सेसफुल नहीं है, पेरेंट्स की गलती है। आप you not able to earn money, तो फिर कंट्री की जो है इकोनॉमिक पॉलिसी की गलती है। आपके साथ कुछ भी हो जाए, किसी ना किसी एक्स वाई जी की गलती होती ही है।
क्या ये स- कभी आपने सोचा है क्या ये सच हो सकता है? क्या आपकी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्या आपकी लाइफ में जो भी हो रहा है उसके लिए क्या कोई और जिम्मेदार हो सकता है? आप शांति से सोचेंगे तो आपको उसका जवाब ना में मिलेगा, क्योंकि आपकी लाइफ में जो भी कुछ हो रहा है, सिचुएशंस जैसी भी हैं, कहीं ना कहीं उसके लिए आप खुद ही जिम्मेदार हैं। जब आप दूसरों को जिम्मेदार ठहराते हैं तो आप अपनी जिंदगी का स्टीयरिंग जो है, जिंदगी का जो स्टीयरिंग व्हील है, वो किसी और के हाथ में दे देते हैं। ऐसा मत कीजिए, अपनी जिंदगी का स्टीयरिंग अपने हाथ में लीजिए और अपनी जिंदगी में होने वाली हर चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद उठाइए। जब आप दूसरों को रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं तो आपके पास कोई एक्शन लेने के लिए नहीं रह जाता, आपके पास कोई पावर नहीं रह जाती। लेकिन जब आप खुद को जिम्मेदार ठहराते हैं that this is your life, your issues, your problems, your situations, only you can change it. That gives you a mind to have or to think about solution, because that is a solution oriented approach. So third bad habit जो आपको हमेशा के लिए पिछले साल में बाय बाय करके आनी है वो है ब्लेमिंग अदर्स। आप लेट पहुंचे, आपकी गलती थी, आपको पहले निकलना चाहिए। If you are not able to earn money, it's not that you don't have money, it's just that you lack the idea from which you can earn money. So हर एक चीज का सोल्यूशन है, लेकिन तभी मिलेगा जब आप दूसरों को ब्लेम करने के बजाय अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद उठाएंगे, अपनी लाइफ के लिए खुद अपने आप को रिस्पॉन्सिबल समझेंगे और सोल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच से आगे बढ़ेंगे। तो इन तीन बैड हैबिट्स को करिए बाय बाय, नए साल को करिए welcome with a new version of you. और न्यू वर्जन तभी बनेगा जब आप न्यू वर्जन के लिए काम करोगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर प्रेस कर दीजिएगा एंड आपको ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियोस पूरे साल मिलते रहें उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Very happy new year to all of you and I will see you in my next video. Thank you so much for watching.